C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक नंबर आठ, Teen Kachue. ये एक Unani Lok Kahani है। सफ़ा नंबर इकतालीस। एक मर्तबा का जिक्र है कि Teen Kachue Pani में रहते रहते थक गए। उन्होंने सोचा कि पहाड़ों की Sair करनी चाहिए, जहाँ देवता रहते हैं, जहाँ हर वक्त शांति और सन्नाटा रहता है, जहाँ Samandar जैसे तूफान नहीं आते। ये सोचकर तीनों कछुए पहाड़ की Sair के लिए निकल पड़े। इसमें एक तस्वीर है, उसमें Teen Kachue बने हुए हैं, Pani भी बना हुआ है, पेड़ पौधे, खेत खलियान सब दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने अपने साथ अपने खाने का बहुत सारा सामान ले लिया, क्योंकि उनका सफ़र बहुत लंबा था और समुंदर से पहाड़ का फासला सैकड़ों मील का था। फिर ये कि कछुए ज़रा रेंग कर भी तो चलते हैं। सफ़ा नंबर बयालीस। मगर ये तो आप जानते हैं कि कछुए बड़े मुस्तकिल मिजाज होते हैं। मुस्तकिल मिजाज यानी जब वो एक बात को ठान लेते हैं तो वो उसको पूरा करते हैं। आपने सुना होगा कि एक बार एक कछुए ने अपनी मुस्तकिल मिजाजी से एक खरगोश को दौड़ में हरा दिया था और लोगों को ये सबक दिया था कि आदमी भी चाहे तो मुस्तकिल मिजाजी से अपने मकसद में कामयाब हो सकता है। हाँ, तो मैं कह रहा था कि तीनों ही कछुए पहाड़ की तरफ चल पड़े। चलते रहे, चलते रहे, रास्ता लंबा था और हर तरफ झाड़ झनकार, लेकिन वो कछुए भी धुन के पक्के थे। उन्होंने ठान ली थी कि हमें जाना है, अपनी मंजिल तक पहुंचना है तो जाना है। वो हर तकलीफ़ का मुकाबला करते हुए आगे बढ़ते चले गए। बाला आखिर उनको पहाड़ी दिखाई दी, जिनकी चोटी बर्फ से ढकी हुई थी। उनको यहाँ पहुँचते पहुँचते बीसियों साल गुजर गए थे। इतने दिन के बाद जो उन्हें मंजिल दिखाई दी तो उनकी तो खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था।
यहाँ पर एक तस्वीर बनी हुई है, इसमें कछुए हैं और पहाड़, पेड़ सब दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने पहाड़ के दामन में एक बहुत अच्छी जगह पसंद की और सोचा कि यहाँ कुछ दिन आराम करें और इस शांति के स्थान का कुछ मज़ा लूटें। उन्हें ये जगह बहुत पसंद आई। हवा भी हल्के हल्के चल रही थी। यूँ तो सर्दी का ज़माना था, लेकिन कछुए की खाल इतनी मोटी और सख्त होती है कि फौलाद ही उसका मुकाबला कर सकता है। फौलाद यानी लोहा। सफ़ा नंबर तैतालीस। इसलिए उसमें सर्दी का क्या असर होता। बर्फीली हवाएँ आती तो कछुए अपना मुंह अपनी मोटी फौलाद जैसी खाल में छुपा लेते और उन्हें पता भी नहीं चलता कि हवा कितनी ठंडी है। उनको यहाँ पहाड़ के दामन में बहुत अच्छा लगा और इस बात पर हैरत भी हुई कि आदमी भी कैसा मूर्ख है कि इतनी अच्छी जगह छोड़कर समुद्र में घूमता फिरता है। उनको बहुत जोर की भूख लगी। उन्होंने सोचा कि खाना खाना चाहिए। ये सोचकर उन्होंने अपना खाना निकाला और बहुत से बड़े बड़े पत्ते इकट्ठे किए और फिर बड़े सलीके से उन पत्तों पर अपना खाना निकाला। लेकिन जब खाना खाने के लिए हाथ बढ़ाया तो देखा यहाँ तो पानी का नाम और निशान भी नहीं है, हर तरफ बर्फ ही बर्फ है। जब उन्हें ख्याल आया कि अब खाने के बाद पानी कैसे पिएंगे। यहाँ पर एक तस्वीर बनी हुई है, इसमें पहाड़ भी हैं, बड़े-बड़े कछुआ है और एक कछुआ पहाड़ के पीछे जा रहा है। फिर अगर पास पड़ोस में पानी मिला भी तो पता नहीं कैसा हो। उनकी आदत तो समुद्र का पानी पीने की थी, उससे ही उनका खाना हजम होता था। तीनों कछुए सोच में पड़ गए। सफ़ा नंबर चवालीस। उनकी समझ में नहीं आया कि क्या किया जाए। सब एक दूसरे की तरफ देखने लगे। आखिर एक दूसरे से कहने लगे। Bada Kachua बोला, मंझले कछुए तुम जाओ और Samandar से जाकर पानी ले आओ, फिर इत्मीनान से बैठकर खाना खाएंगे। Majhla Kachua बोला, मेरी तो राय यह है कि छोटे कछुए को जाना चाहिए। वो इस वक्त भी खासा चुस्त चालाक मालूम होता है। मैं तो इस वक्त बहुत थक गया हूँ।
छोटे कछुए ने बहुत आनाकानी की, यानी कि बहुत मना किया, मगर वो दोनों उसके पीछे पड़ गए और उसकी एक न चली। आखिर मजबूर होकर छोटे कछुए को उनकी बात माननी पड़ी और वो बोला, हम्म, मैं चला तो जाऊं, मगर मुझे यकीन है मेरे जाने के बाद तुम मेरा Intezar किए बगैर Khana चट कर जाओगे और जब मैं आऊँगा तो इस वक्त मुझे Khana भी मिलेगा तो वो भी झूठा होगा। दोनों कछुओं ने कहा, ये कैसे हो सकता है, हम तुम्हारा Intezar करेंगे और करते ही रहेंगे। Chota Kachua संजीदगी से बोला, यानी बहुत थोड़ा सा नाराज़ होकर बोला, जी हाँ, ज़रूर करोगे, मुझे तो यकीन है कि तुम हरगिज़ हरगिज़ मेरा Intezar ना करोगे। मगर दोनों कछुओं ने बड़ी खुशामद की और उससे खूब पक्का वादा कर लिया कि जब तक तुम नहीं आओगे हम खाने में हाथ नहीं डालेंगे। आखिरकार मजबूर होकर Chota Kachua चला गया। अब बाकी दोनों कछुए बैठे Intezar करते रहे। Intezar करते करते महीने गुजर गए, साल गुजर गए, दस साल गुजरे, बीस साल गुजरे, तीस साल गुजरे, चालीस साल गुजरे, पचास साल गुजरे, यहाँ तक कि सौ साल गुजरे। सौ साल गुजर गए मगर छोटे कछुए को ना आना था ना आया। अब तो उन दोनों का मारे Bhookh के बुरा हाल हो गया। उनको यकीन हो गया कि ज़रूर कोई ना कोई हादसा पेश आया है, वरना कोई वजह नहीं थी कि Chota Kachua Pani लेकर ना आता। उन्होंने सोचा कि अब ज़्यादा Intezar करने से कोई फ़ायदा नहीं, अगर उसको आना होता तो अब तक आ चुका होता। सफ़ा नंबर पैंतालीस। आखिर Bhookh से बेकाबू होकर उन दोनों कछुओं ने खाने में हाथ डाला और अभी उन्होंने Khana खाया भी ना था कि Chota Kachua चट्टान के पीछे से कूदता हुआ आया और बोला, हम्म, मैं जानता था कि तुम दोनों हरगिज़ हरगिज़ मेरा Intezar न करोगे। मैंने पहले ही कहा था, इसीलिए तो मैं गया ही नहीं था, यहीं बैठा हुआ देख रहा था। दोनों कछुए बहुत चक्का रह गए, लेकिन कहते तो क्या कहते। बच्चों, इसमें तस्वीर में देखिए Pahad बना हुआ है, दोनों कछुए बैठे हुए हैं और कछुआ छोटा वाला Pahad के पीछे छुपा बैठा है।
सफ़ा नंबर छियालीस। सवालात। एक, Kachue पहाड़ों की Sair क्यों करना चाहते थे? दो, वो पहाड़ों तक किस तरह और कितने सालों में पहुँचे? Teen, Kachue ठंडक का मुकाबला किस तरह करते थे? चार, समुंदर से पानी लेने के लिए मंझले Kachue ने क्या राय दी? पाँच, Chota Kachua पानी लेने क्यों नहीं जाना चाहता था? छः, बड़े Kachue ने कितने साल तक छोटे Kachue का Intezar किया? सात, कछुओं के Khana शुरू करते ही क्या हुआ?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.